तो गाइस गाड़ी अभी चली हुई है इक्यावन हज़ार एक सौ निन्यानवे किलोमीटर और ये भाई Kia sonet का H T X variant diesel. अभी देखो आप इक्यावन हज़ार चलने के बाद गाड़ी की क्या हालत हो रखी है और विद इन ढाई साल के अंदर अंदर ये हालत है। ये देखो, अभी आप स्टेयरिंग देखना भाई, मैं इसको छोड़ रहा हूँ और ये इलेक्ट्रॉनिक स्टेयरिंग है, बिल्कुल ये हाइड्रोलिक की तरह चल रहा है भाई, देखना। ऐसे कौन शेक करता है यार। Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो भाई, ये है Kia sonet का एच टी एक्स वेरिएंट। मतलब ये गाड़ी जब लॉन्च हुई थी ना भाई, मार्केट में इसने तहलका मचा दिया था। जिस प्राइस रेंज पे आ रही थी ना भाई, सीरियसली कह रहा हूँ, हर बंदे का दिल ना इसी गाड़ी पे जा रहा था। जिस टाइम पे किया वालों ने इस गाड़ी को लॉन्च किया था उस टाइम पे भाई वेन्यू, Kia sonet, नेक्सोन हो गई, तो इन सारी गाड़ियों में कॉम्पिटिशन रहता था, बट उसमें भाई ये अपना नंबर बना के रखती थी गाड़ी। बाकी ये जिनकी गाड़ी रहने वाली है मैं आपको मिलाता हूँ पहले उनसे। आबिद भाई, आबिद को आपने पहचान लिया होगा। अभी कुछ साल पहले भी हमने इनकी गाड़ी का owner review लिया था जब इन्होंने गाड़ी ली ली थी। बट आज की डेट में गाड़ी आपने कितनी चला ली है आबिद भाई?
इक्यावन हज़ार चला ली है।
इक्यावन हजार गाड़ी चला ली है। और मैं आपको बता दूं 1.5 लीटर डीजल इंजन है। और ये गाड़ी ली कब थी आपने?
दो हज़ार इक्कीस में जनवरी में ली थी मैंने।
जनवरी में। तो अप्रोक्सीमेट ढाई साल हो गया है, मतलब 2024 में इसको पूरे तीन साल हो जाएंगे।
हाँ।
बट आज की इस वीडियो में ना हम इनका ओनरशिप एक्सपीरियंस लेने वाले हैं कि इन्होंने ये गाड़ी चलाई है तो इनको कैसा लगा, क्या इसमें पॉजिटिव है, क्या इसमें नेगेटिव है, गाड़ी में क्या क्या डैमेजेस आए, कहाँ से ये परेशान है, कहाँ से ये कितना खुश हैं, तो उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और जिन जिन लोगों का भी डाउट है ना Kia sonet को दो हज़ार चौबीस में या तेईस में लेने का, तो उनके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस स्टार्टिंग करते हैं अपना फ्रंट प्रोफाइल से। तो देखो भाई, ये किया का मोनोग्राम ना अभी कुछ टाइम बाद ही चेंज हो गया था, अराउंड 2022 में चेंज हो गया था ना,
हाँ 2022 में मेरे लेते ही चार महीने बाद ही चेंज हो गया।
चेंज हो गया ना <laughs> भाई, चेंज हुआ भाई, सीरियसली कह रहा हूँ।
हाँ मुझे बड़ा दुख हुआ यार, मेरे लेते ही क्यों चेंज हुआ है।
मैंने, मेरे पास भी Kia sonet थी, मैंने एक साल तीन महीना कुछ चलाई थी, बट मेरे पास पेट्रोल थी एच टी के, पर भाई के पास एच टी एक्स है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। ये बताओ आपने Kia Sonet H T X ही चूज क्यों करी?
मैंने गाड़ी मार्केट उस टाइम पे बहुत सारी गाड़ी आई हुई थी, आपको पता ही है, वेन्यू भी आई थी, कंपटीशन में नेक्सॉन भी थी, और लेकिन नेक्सॉन ना मुझे थोड़ा डिज़ाइन वाइज बाहर से अच्छी नहीं लगती थी।
कंपटीशन में नेक्सोन भी थी। हाँ। ओके।
नेक्सॉन वैसे है, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है नेक्सॉन की। वेन्यू मैंने बुक कर दी थी, लेकिन वेन्यू में ना फिर इतने features नहीं थे।
ओके।
ये मुझे फिर किसी ने बोला कि यार एक किया भी आई हुई है sonet, ये ये भी थोड़ी मैंने कभी देखी नहीं थी।
ओके। हाँ हाँ।
जब मैं शोरूम में जाके इसके features देखे एक बार तो मुझे ये अच्छी लगी, मैंने वो कैंसिल करके फिर ये वाली ले ली।
ठीक है। हम्म हम्म। तो मतलब आपको डीजल इंजन ही चाहिए था क्या?
डीजल इंजन चाहिए था वेन्यू का डीजल, हाँ दोनों, ये वाला Kia sonet
ओके, तो वेन्यू का डीजल नहीं तो नेक्सोन का डीजल, नहीं तो फिर ये अपना Kia sonet का तो था ही। तो मतलब तीन गाड़ियां आपने कंसिडर करी, उसमें से आपने ये चूज की थी।
तीन, ये वाली
ये पूछा तो तूने मेरे से भी था क्योंकि मैं तो ले चुका था तेरे से पहले। <laughs> हाँ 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 हाँ।
आपने ले ली थी, बुक भी कर दी थी आपने। फिर उसके बाद मैंने आपसे ही पूछा था क्या कर रहे हैं, तो आपने ही बोला था कि सही है गाड़ी ले ले, कोई दिक्कत नहीं है।
चलो भाई, ये है भाई इसकी स्टोरी। इसके अंदर एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं। अभी जिस टाइम पे मैंने इस गाड़ी को चलाया था, जब भाई ने गाड़ी ली थी, तो उस टाइम पे इसका जो थ्रो था ना हेडलाइट का, वो इतना प्यारा था जिसकी कोई हद नहीं है। बट नीचे इसमें जो है ना आपको येलो लाइट देखने को मिलती है। बट है तो ये प्रोजेक्टर ही, बट इनका रिस्पॉन्स पूछते हैं भाई कैसा है अभी तक का रिस्पॉन्स इसके साथ?
बहुत मस्त है मतलब अभी भी ऐसा नहीं लगता कि मतलब नई जैसे ली थी और आज भी ऐसे ही लाइट का पूरे हैं मतलब।
हाँ हाँ, मतलब पूरे मजे आ रहे हैं, मतलब रोड पे पूरा फैल के चलती है। भाई इसके साथ कोई मेजर एक्सीडेंट हुआ हो या फिर कुछ बहुत ज्यादा दिक्कत हुई हो, इसकी बिल्ड क्वालिटी को लेके क्या बोलना चाह रहे हो आप?
हाँ हुई थी। मतलब बिल्ड क्वालिटी एकदम जेन्युइन है। मतलब पीछे से एक बार ऐसे खड़े थे, गाड़ी खड़ी थी, हम अंदर ही बैठा थे, तो पीछे से ऑटो वाला रात में आया था, वो मतलब उसने पी रखी थी, ड्रिंक कर रखी थी, उसने बहुत ज़्यादा हिट करी थी यहाँ पे, पूरा ऑटो हिट हुआ था इस साइड से।
अच्छा। हम्म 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 ओके ओके, क्वार्टर पैनल पे,
हाँ क्वार्टर पैनल पूरा यहाँ तक ले गया था वो, लेकिन उससे झटके से और कहीं कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, बस ये चेंज हुआ था और थोड़ा ये रिपेयर हुआ था, यही हुआ है अभी तक तो।
ठीक है, ओके।
बाकी तो ये कंपनी में ही करवाया था और कंपनी में सही काम करके दिया था।
मतलब ये कंपनी में ही कराया था आपने?
जैसे बात हो गई है एक बार कि उन्होंने ये कह दिया, मैंने दिखाया उनको, मैंने ये होना है, तो उन्होंने कभी ये नहीं कहा सर ये नहीं होगा ये नहीं होगा। उसके साथ साथ में कोई भी टचिंग अप कुछ करवाना हो तो आपको वो भी कर देते हैं।
हम्म हम्म मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट करके दे देंगे।
हाँ फ्री ऑफ कॉस्ट करके दे देते हैं, कह रहे हैं उसमें ही करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
चलो भाई ये बहुत बढ़िया बात है यार। मेंटेनेंस कॉस्ट क्या आ रही है अभी इसके अंदर?
सर्विस कॉस्ट अलग अलग पे है, मतलब दस हज़ार रुपये आप जाओगे पहली सर्विस पे तो आपसे तीन चार हज़ार रुपये ही लेंगे, ज़्यादा नहीं लेते।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा, जब इंजन ऑयल चेंज होता है वो तो थर्ड सर्विस होती है।
जब इंजन ऑयल चेंज होता है तो वो थर्ड सर्विस होती है, उस पर तीन चार हज़ार रुपये ही लेते हैं वो।
हाँ ठीक है।
और फिर जब आप बीस हज़ार पे जाओगे तब आपसे लेंगे छः हज़ार।
हम्म हम्म ओके,
धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते फिर इनकी एक कैटेगरी आ जाती है कि चालीस हज़ार पे पहुँच के आपका डीजल फिल्टर वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो चेंज होती हैं, जिससे मोटा खर्चा आता है।
ठीक है। हम्म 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 हम्म
मतलब पंद्रह हज़ार रुपये के समथिंग चालीस हज़ार की सर्विस पे ले लेते हैं डीजल।
अच्छा, तो अभी पचास हज़ार की जो आपने सर्विस कराई है, जैसे आपने बताया इक्यावन हज़ार ये गाड़ी चल गई है, तो उसमें क्या कॉस्ट आई है आपके?
हाँ सेवन थाउजेंड कुछ करीब।
मतलब सात हज़ार रुपये कुछ समथिंग कॉस्ट आई है आपके।
हाँ
इतने कम पैसों में भी अपनी गाड़ी जो है भाई ये सर्विस हो जाती है। सात हज़ार रुपये डीजल इंजन के लिए मैं मानता हूँ थोड़े से आपको ज़्यादा लगेंगे एज अगर पेट्रोल से आप कंपेयर करते हो तो, बट आप चला भी तो भाई सबका बाप रहे हो, है कि नहीं भाई?
हाँ बिल्कुल, दम तो है,
दम तो है, 1.5 लीटर डीजल इंजन है इसके अंदर, वही जो क्रेटा के अंदर देखने को मिलता है, गोली है।
मतलब गोली है। हाँ
मतलब 2000 आरपीएम पे जाते के साथ ही जो गाड़ी भगती है ना भाई, ये ये दिखती नहीं है, है ना?
ये नहीं दिखती है, फिर हाथ भी नहीं आती। पेट्रोल वाले तो दूर दूर तक देखते हैं, वो तो ये कहते हैं ये कहाँ जा।
दूर दूर तक नहीं देखते भाई ये। <laughs> मतलब ये है कि भाई ये 1.2 लीटर पेट्रोल जिसके अंदर आता है ना, वो तो भाई सीरियसली अंडर पावर है, तभी मैंने उसको सेल किया था। बट भाई वन लीटर टर्बो जो है इसका और एक ये 1.5 लीटर टर्बो जो है, भाई सीरियसली कह रहा हूँ इतना मजा आता है ना इस गाड़ी को चलाने में, बस पूछो मत। तो अभी बात करते हैं इसकी माइलेज के बारे में। भाई माइलेज क्या दे रही है अभी ये आपको?
माइलेज तो ऐसा है कि सिटी में तो आपको पता ही है, ट्रैफिक अपना है दिल्ली का, बहुत बहुत ज़्यादा देर तक स्टार्ट रहने से क्या होता है, एसी पे एसी चलती है मेरी गाड़ी, मतलब कभी तो बारह तेरह आ जाता है, चौदह आ जाता है, पंद्रह आ जाता है।
हम्म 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 आइडलिंग स्टार्ट रहती है बहुत ज़्यादा देर तक। एसी पे बताना, एसी पे क्या दे रही है? हाँ हम्म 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 ठीक है।
लेकिन अगर जैसे मैं आउट ऑफ दिल्ली जाता हूँ कभी तो अच्छा एवरेज निकलती है, चौबीस बाईस तेईस चौबीस।
हम्म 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 तेईस चौबीस भी अगर हाईवे पे ये 1.5 लीटर डीजल निकाल के आपको दे रहा है तो और क्या चाहिए यार, बहुत बढ़िया है भाई, कोई दिक्कत नहीं है।
बहुत बढ़िया।
इसका एसी कैसा है भाई पहले ये बताओ।
एसी ज़बरदस्त है, कोई शिकायत ही नहीं है अभी तक।
अच्छा, मतलब
ढाई साल से कोई शिकायत नहीं है अभी तक, और वैसी जैसे सर्विस पे जाती है उस पर फिल्टर वगैरह वो चेंज करते हैं, बाकी कुछ नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
बाकी जैसे शुरुआत में लगती है अब भी ऐसी है भाई, अब भी इतनी गर्मी होने के बाद भी जमाने वाली वो है कि ठंड लगने लग जाती है बैठे हुए रह जाते तो।
अच्छा जी मतलब सेम ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मतलब सारी चीजें परफेक्ट है।
फर्क नहीं है कुछ भी मतलब।
चलो भाई बहुत बढ़िया। एसी में भी भाई काबिल तारीफ है, इसमें ऑटोमेटिक एसी मिलता है ना अपना।
हाँ।
आबिद भाई अब हो गई इसकी बहुत ज्यादा तारीफ है यार, अब इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट भी तो बताओ यार।
<laughs> इसके नेगेटिव पॉइंट बताऊं, इसके नेगेटिव पॉइंट ये है कि अगर जैसे अब मैं बैठूं गाड़ी में, आपने सीट एडजस्ट मैंने आपकी जैसे कर रखी है, आप भी बैठे हुए भी, लेकिन अगर जैसे जहाँ ये एडजस्ट है ना, अगर आप पीछे बैठोगे ना, आप बोलोगे भाई लेग रूम कहाँ है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। एक बार बैठ के दिखाना, जैसे मैंने अभी बैठा था तो एक बार देखे तो सही भाई।
ये गाड़ी बिल्कुल सेट है, और अब मैं यहाँ बैठूंगा तो ये अड़ जाएगा, ये अड़ गए बिल्कुल।
ठीक है। अबे यार ये तो है यार, ये देखो अड़ गई भाई सीट।
मतलब मैं इस चीज़ से बहुत परेशान हूँ। आगे की सीट में ये जो होता है ना थाई वाला, ये बहुत कम है, ये छोटी सीट है, इन्होंने बहुत कॉस्ट कटिंग करी है सीट में, और एक स्पेस में इन्होंने बूट स्पेस बढ़ाया है बस,
हम्म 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 हम्म। तो ये बूट स्पेस इतना बढ़ाने का कोई फायदा थोड़ी ना, कोई काम आता है आपके?
कुछ फायदा नहीं। ये काम तो आता है जैसे फैमिली जाती है, लेकिन फैमिली परेशान बैठने में हो जाती है।
हाँ हाँ। मतलब कभी कभार ही तो जाती होगी यार, डेली थोड़ी ना घूम रहे हो आप फैमिली लेके।
डेली तो नहीं, फैमिली नहीं जाती, लेकिन जब आउटिंग पे जाते तो सामान भी तो जब भी भरना पड़ता है हमको, तभी
हाँ ये बात तो है, तब यूज में है, बट ये है भाई साल में एक दो बार आप जा रहे हो, बट तीन चार दोस्त भी अगर बैठ के जा रहे हो तो दिक्कत होती है, ये तो है।
तो यूज में तो दिक्कत है। चार दोस्त आराम से पीछे बैठ भी नहीं सकते,
बैठ भी नहीं सकते भाई, सही बात है भाई के, बिल्कुल जेन्युइन चीज बोली भाई ने। अच्छा एक बात बताओ, ये गाड़ी अंडर पावर तो नहीं लगती आपको?
अंडर पावर बिल्कुल नहीं लगती, चाहे कितने बंदे बैठ जाएं, आप क्लच पे गाड़ी चला सकते हो।
1.5 लीटर।
मैं इसे मनाली लेके गया था, मनाली में सारी चढ़ाइयों पे मैंने कुछ नहीं करा, वो ब्रेक मारना पड़ता है, ट्रैफिक लग रहा था, तो मैंने ब्रेक और क्लच पे ही चलाई है बस।
हम्म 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 हम्म
ये रेस तो दी नहीं, वहाँ पे आराम से चढ़ रही थी।
अच्छा कि इसके सस्पेंशन कैसे हैं? बहुत सारे लोग यार यही बोलते हैं और मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम थी उस टाइम पे, इतनी स्टिफ सस्पेंशन थे ना इसके, तो अभी कुछ हुआ अच्छे हैं?
अभी भी है, अभी कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, मुझे लगता है कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा इसको, वही सेम है।
अच्छा वही सेम है।
हिल जाओगे आप, झटका पड़ेगा तो आप पूरे हिल जाओगे, कैबिन में ऐसे ऐसे हो जाओगे।
<laughs> मतलब भाई, मतलब यार, मतलब एज अ कंपेयर मैं कर रहा हूँ भाई, ये तो एक सब फोर मीटर एसयूवी है, मैं एक हैचबैक से कंपेयर कर रहा हूँ, अपनी स्विफ्ट से ही कंपेयर कर लेता हूँ, उसके इतने सॉफ्ट लगते हैं भाई जिसकी कोई नहीं। अगर आपने स्विफ्ट में बैठे हो आबिद भाई, हाँ
मैंने चलाई है, बैठा भी हूँ, स्विफ्ट के बहुत और वेन्यू के भी अच्छे हैं, हाँ उसके भी बढ़िया है, लेकिन इसके टाइट है बहुत।
वेन्यू के भी अच्छे हैं ना, बहुत ज़्यादा स्टिफ है ना भाई। और कुछ इसमें आपको नेगेटिव पॉइंट लगा हो?
बाकी सनरूफ की थोड़ी है, इन्होंने बहुत छोटा सनरूफ दे रखा है,
एक बार सनरूफ भी देख लेते हैं भाई। तो गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ उसका सनरूफ, ये भाई आपको मैनुअली मिलेगा।
वो ऐसे हो जाता
ये देखो भाई सनरूफ यार वाकई में काफ़ी छोटा है यार, आप सही कह रहे हो यार, इसमें से कोई निकलेगा यार, एक मैं ही निकलूंगा मैं फंस जाऊंगा।
एक ही बंदे की जगह है बस, एक ही बंदे की जगह है इसमें।
एक ही बंदे की जगह है ना, तो कभी यूज में आता है या फिर ये यूजलेस ही चीज़ है?
हाँ यूज में आता है बच्चों के लिए,
अच्छा मतलब बड़े बड़े नहीं निकल पाएंगे ना इसमें से।
बड़े बड़े निकलते हैं तो बड़ी मुश्किल से होता है, या तो मुझे ऐसा करना पड़ता है, मुझे सीट आगे ये वाली वो वाली कंडक्टर सीट आगे करनी पड़ती है, तभी निकल पाता है बंदा।
हम्म हम्म। बट ठीक है यार, जिस प्राइस रेंज में आपको ये गाड़ी मिली थी बारह लाख आठ हज़ार में, और क्या लोगे भाई, जान लोगे क्या इसकी यार।
इतना बड़ा भी सनरूफ मिल गया और क्या चाहिए यार, ये भी अच्छा है ना।
नहीं ये भी अच्छा है हमारे लिए तो।
एक नेगेटिव भाई ने ये भी गिनवा दिया। अब एक नेगेटिव मैं आपको और बताता हूँ भाई, जरा एक बार गाड़ी स्टार्ट करो, जब इक्यावन हज़ार गाड़ी डीजल इंजन चल जाता है तो उसकी आवाज़ कैसी होती है वो आप देख लो भाई। सुनो भाई ध्यान से, ये देखो आवाज़ सुनो यार, इतनी ज़्यादा तेज़ आवाज़ है भाई डीजल इंजन की, इसीलिए हर बंदा परेशान रहता है भाई डीजल इंजन नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। गाड़ी के अंदर तक नॉइस रहती है ना डीजल इंजन की, अंदर तक आती है ना।
हाँ अंदर तक आती है, लेकिन इसके जो और गाड़ी है ना उसके मुकाबले ये बहुत कम है।
हाँ मतलब साइलेंट है। जैसे ब्रीजा गाड़ी है मारुति की जो 2020 में डिसकंटिन्यू हो गई थी, 1.3 लीटर डीजल इंजन था उसके अंदर, बट भाई वो कटर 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 करके आवाज़ आती थी उसमें से।
ब्रेजा डीजल इंजन था, ये नहीं करती, वो गटर करती है। लेकिन ये ढाई साल में मैंने ये देखा है कि ये ही नहीं कर रही, क्योंकि उन्होंने ना रिफाइंड करा है कुछ इंजन में।
हम्म बिल्कुल हाँ, इंजन तो बहुत ज़्यादा रिफाइंड है भाई, किया की एक काबिल तारीफ है।
ये है,
हुंडई और किया दोनों साथ ही मिलकर काम करती है, इंजन स्पेसिफिकेशन भी सेम देखने को मिलेगी, बट आवाज़ तो आती है यार डीजल इंजन में से, है ना, आवाज़ तो है ना।
आवाज़ तो है, ये तो पता लगता है कि खड़े हो गए गाड़ी।
और वाइब्रेशन रहती है गाड़ी के अंदर,
वाइब्रेशन है, वाइब्रेशन भी है।
वाइब्रेशन भी रहती है ना डीजल इंजन में भाई।
आप देख लो ये वाइब्रेशन यहाँ तक आ रही है।
देखो ये रहे, यहाँ पे भी फील हो रहा है। बल्कि अगर ये पेट्रोल इंजन होता ना, इतना साइलेंट होता, इतना ज़्यादा साइलेंट होता कि आपको शिकायत का मौका नहीं मिलता। बहुत ज़्यादा रिफाइंड इंजन देखने को मिलता है पेट्रोल में। तो गाइज इसमें ना मेरे को एक नेगेटिव पॉइंट और लगा। अभी हमने इसका बोनेट ओपन किया तो अभी आप ऊपर देखो भाई, ये डीजल इंजन है। अभी आप यहाँ पर पढ़ लो C R D I sixteen V लिखा हुआ है। तो अभी आप उससे अंदाजा लगा लो, जो साउंड प्रूफ के लिए यहाँ कपड़ा दिया जाता है तो भाई वो इसके अंदर नहीं दिया हुआ। अभी भाई क्या बोलोगे यार इस चीज़ के लिए यार,
ये इन्होंने कॉस्ट कटिंग करी है और क्या किया है, ये चीज़ ही अच्छी नहीं लगती बस।
मतलब आपने कंपनी में बोली नहीं इस चीज़ के लिए?
बोला मैंने कंपनी से, यूँ कह रहे हैं कि ये आता ही नहीं है पीछे से। मैं क्या इससे तो बहुत साउंड पे फर्क पड़ता है, एक तो वैसी साउंड नहीं करती, उसके बाद ये लगने के बाद तो बहुत साइलेंट हो जाएगी गाड़ी, मतलब इससे आवाज़ भी आती है, वाइब्रेशन का भी इससे बहुत फर्क पड़ता है।
अच्छा हाँ ये तो है। हम्म हम्म ये तो है भाई। तो गाइज ये थी kia sonet की HTX के साथ का ओनरशिप रिव्यू, जो हमारे आबिद भाई ने जेन्युइन रिव्यू दिया है। विद इन ढाई साल के अंदर अंदर भाई ने गाड़ी चलाई है, बहुत जगह लेके गए हैं इसको, और जो भी था एक ऑनेस्ट रिव्यू दिया है। जो भी भाई अभी इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें गाड़ी लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए?
लेनी चाहिए अगर आपका बजट है दो चौदह लाख पैंतालीस हज़ार का, तो आप इस गाड़ी को मैं कंसीडर करूँगा कि यही वाली ले लो आप।
हम्म हम्म पर ये भी तो देखो ना, जिस प्राइस रेंज में आज की डेट में अगर जो बंदा kia sonet की HTX आज की डेट में अगर लेने की सोच रहा है तो भाई उतने में तो स्कॉर्पियो एन आ रही है साढ़े पंद्रह लाख की।
अगर साढ़े पंद्रह, हाँ स्कॉर्पियो भी आ रही है,
हाँ तो पेट्रोल की मिल जाएगी या तो बेस वेरिएंट डीजल मिल जाएगी यार।
बेस वेरिएंट ले लो, फिर स्कॉर्पियो के तो अपने मजे, तो बिग डैडी है, हाँ एस यू वी है वो तो, तो फिर वो नहीं जाएगा कोई भी।
हम्म बिग डैडी है भाई, बिग डैडी ऑफ एसयूवी है, तो कौन सा फोर मीटर एसयूवी हो जाएगा? हम्म, तो यही है भाई। देखो ढाई साल पहले आपके पास ऑप्शंस कम हुआ करते थे, जिस वजह से भाई ने ये sonet को कंसिडर किया, और मैंने भी किया था यार, मेरी तो नौ लाख रुपए कुछ की गाड़ी थी, तो फिलहाल भाई ने HTX diesel ली थी।
हम्म।
तो बस गाइज यही था इस वीडियो के अंदर। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और जो हमारे आबिद भाई का ओनरशिप रिव्यू था वो भी बताना नीचे कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.